दोस्तों, ये कामसूत्र बुक है। पिछले चैप्टर में हमने जहाँ तक पढ़ा था उसके बाद यहाँ से इस चैप्टर से शुरू करते हैं। पिछले वीडियो या रामायण, महाभारत, वेद, पुराण ये सब शुरुआत से अगर पढ़ना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे चैनल के नेम या पिक्चर पे क्लिक कीजिए या फिर चैनल का नाम यूट्यूब पे सर्च करके प्लेलिस्ट में जाइए। सूरत को संप्रयोग कहते हैं और एकांत में स्त्री के साथ संभोग करना सूरत कहलाता है। इस अधिकरण में स्त्री और पुरुष के सूरत, सूरत काल, प्रक्रिया और विधान, काम संवेग और गुप्तांगों के प्रमाण का विवेचन होने के कारण इसका नाम संप्रयोगिक अधिकरण रखा गया है। आचार्य वात्स्यायन ने सर्वप्रथम संभोग के अंग के परिमाण की दृष्टि से पुरुष और स्त्री का वर्गीकरण किया है। मतलब दोनों के जो संभोग के अंग होते हैं उसका किस तरह से होगा इसके आधार पर, और पशुओं के आधार पर उनका नामकरण भी किया है। पुरुष की लिंगेंद्रिय के आधार पर, यानी लिंग करने का इंद्रिय, सुनने का इंद्रिय क्या है? कान, देखने का इंद्रिय आँख, और लिंग का इंद्रिय आप समझ सकते हैं। इसके आधार पर उनके तीन वर्ग बताए गए हैं, शश, वृष और अश्व। वृष का मतलब शायद बैल होता है और अश्व का मतलब घोड़ा, और शश का मतलब होता है खरगोश शायद। तो पहला है शश। पुरुष का लिंग उत्तेजित हो, होने पर यदि छह अंगुल का होता है तो उसे शश कहा जाता है, यानी छः अंगुल का होता है जब उसे शश कहा जाता है। ये परिमाण सबसे छोटा होता है। दूसरा आता है वृष। जिस पुरुष का लिंग उत्तेजित अवस्था में यदि नौ अंगुल का होता है तो उसे वृष यानी बिशप कहा जाता है, बैल कहा जाता है। ये परिमाण मध्यम है, मीडियम है। तीसरा है अश्व। तीसरा है अश्व। यदि पुरुष का लिंग उत्तेजित होने पर बारह अंगुल का होता है तो उसे अश्व यानी घोड़ा की श्रेणी में कोटि में माना जाता है। ये परिमाण सबसे बड़ा होता है। लिंग शब्द का अर्थ है, आ, ये संस्कृत शब्द है, इसका अर्थ जिसके द्वारा किसी को पहचाना जाए उसे लिंग कहते हैं। जब संतान की उत्पत्ति होती है तो लिंग जननेंद्रिय के द्वारा ही लड़का लड़की की पहचान होती है। जननेंद्रिय को लिंग कहते हैं, किंतु स्त्री की जननेंद्रिय को लिंग नहीं कहा जाता है, योनि कही जाती है। पुरुष के जननेंद्रिय के लिए ही ये लिंग शब्द रूढ़ हो गया है। कुछ लोगों का कथन है कि पुरुष के लिंग की लंबाई के समान उसकी मोटाई भी उतने ही परिमाण की होनी चाहिए, किंतु व्यवहारिक दृष्टि से उनका ये मत समीचीन नहीं प्रतीत होता।
इसी प्रकार स्त्रियों की योनि की गहराई की दृष्टि से स्त्रियाँ तीन वर्गों में विभाजित है, मृगी, अश्वा और हस्तिनी। मृगी मतलब हिरनी, अश्वा मतलब फीमेल घोड़ा और करिनी यानी हस्तिनी हाथी, फीमेल हाथी। मृगी, जिस स्त्री की योनि की गहराई छः अंगुल की होती है उसे मृगी कहा जाता है। ये सबसे कम गहराई है, ये निम्न परिमाण की योनि कहलाती है। दूसरा अश्वा, जिस स्त्री की योनि की गहराई नौ अंगुल की होती है उसे अश्वा या बड़वा कहते हैं। ये गहराई मध्यम श्रेणी की योनि की होती है। करिनी तीसरी, जिस स्त्री की योनि की गहराई बारह अंगुल की होती है उसे करिनी या हस्तिनी कहते हैं। ये गहराई उच्च श्रेणी की योनि होती है। आचार्य वात्स्यायन लिंग के आधार पर स्त्री पुरुष के भेदों का विकल्प करते हैं। लिंग के प्रमाण के अनुसार नायक पुरुष के तीन वर्ग होते हैं, शश, वृष और अश्व। और नायिका की योनि की गहराई के अनुसार स्त्री के भी तीन वर्ग होते हैं, मृगी, बड़वा और हस्तिनी। आचार्य वात्स्यायन ने लिंग परिमाण के अनुसार पुरुष और स्त्री की तीन कोटियों में विभाजित किया है और उनका नामकरण पशुओं के आधार पर किया है। वात्स्यायन ने लिंग और योनि यानी जननेंद्रिय के निम्न, मध्यम और उच्च परिभाषा के अनुसार पुरुष और स्त्री के तीन तीन वर्ग बताए। निम्न परिमाण के लिंग वाले पुरुष शश, मध्यम परिवार के लिंग वाले पुरुष वृष और उच्च परिमाण के लिंग वाले पुरुष अश्व कहे जाते हैं। इसी प्रकार निम्न परिमाण की योनि वाली स्त्री मृगी, मध्यम परिवार वाली बड़वा और उच्च परिमाण की योनि वाली स्त्री हस्तिनी या करिनी कही जाती है। अब इनका लक्षण बताते हैं। इसी प्रकार स्त्रियों की योनि की गहराई के समान उसकी चौड़ाई भी उतने ही परिमाण की होनी चाहिए, ऐसा कुछ लोगों का कहना है, किंतु उनका यह मत समीचीन नहीं प्रतीत होता। षष्ठ श्रेणी के पुरुष मधुरभाषी, समान दंत पंक्ति वाले, कांतिमान, प्रसन्नचित्त, धनी उंगलियों वाले, गोलमूल, दुबले पतले हाथ पैर, दुबले पतले हाथ पैर, जंघा और कर्ण प्रदेश वाले, स्वाभिमानी और सुगंधित वीर्य वाले होते हैं, किंतु उनका लिंग छः अंगुल का और निम्न परिमाण का होता है। अनंगरंग में शश पुरुषों के लक्षण इस प्रकार बताया है। शश जाति के पुरुष प्राय कोमल केश वाले, विशाल नेत्र वाले, शांत, थोड़ा खाने वाले, सूक्ष्म अंग वाले, पवित्र गोल मूल वाले, सम और छोटे छोटे दांतों वाले, हाथ पैर जंघा घुटने ग्रीवा और उरु में श्यामता धारण करने वाले, मैथुन के इच्छुक किंतु यानी संभोग करने की इच्छुक किंतु स्वल्प सूरत वाले, विनीत सुगंधित वीर्य वाले होते हैं।
अब वृष पुरुष के लक्षण, वृष का मतलब मैं पहले बता चुका हूँ। नागर सर्वस्व के अनुसार वृष श्रेणी के पुरुष स्थूल कर्ण वाले, सुंदर एवं ललित चाल गति वाले, हाथ और पैर लालिमा लिए हुए, स्थिर दीर्घ दृष्टि वाले, कछुओं के समान उदर वाले, सुंदर स्थूल और चर्बी युक्त शरीर वाले, मधुरभाषी और सौभाग्यशाली होते हैं। उनका लिंग नौ अंगुल और मध्यम परिमाण वाला होता है। अनंगरंग के अनुसार वृष जाति के पुरुष क्रूर, उन्नत मस्तक वाले, दृढ़ भुजा वाले, प्रौढ़ वक्षस्थल वाले, रूखे कछुए के समान उदर वाले, स्थूल कठोर त्यागी, स्थिर और दीर्घ नेत्र वाले यानी लंबी आंख वाले। तो इनका फिजिकल स्ट्रक्चर के बारे में बताया जा रहा है। पुरुषों का आरक्त हस्त और चंचल होते हैं और नौ अंगुल के मध्य परिमाण के लिंग को धारण करते हैं। अब अश्व पुरुष के लक्षण। नागर सर्वस्व के अनुसार अश्व श्रेणी के पुरुष कृष्ण और दीर्घ मुख, शीर, ओठ और कान वाले, घने बाल वाले, कुटिल अंग और जंघाओं वाले, मेघ के गर्जन के समान गंभीर और चंचल नेत्र वाले, स्थूल उरु वाले, शीघ्र अर्थात तेजी से चलने वाले और सुंदर नख वाले होते हैं। उनका लिंग बारह अंगुल लंबा और उच्च परिमाण का होता है। अनंग रंग के अनुसार अश्व जाति के पुरुष के केश लंबे और स्थूल होते हैं, नेत्र चंचल और अत्यंत फैले हुए होते हैं, मुख, ग्रीवा, ओठ, दांत और कान पतले और लंबे होते हैं, वक्षस्थल विशाल होता है, भुजाएं लंबी होती है, निद्रालु, आलसी, प्रौढ़, नाखून, जंघा और जानु वक्र होते हैं, वाणी गंभीर होती है, अंगुलियां लंबी होती है, स्थूल स्त्री के साथ संभोग और प्रचंड रथ की इच्छा होती है। अश्व पुरुष अधिक खाने वाले, शीघ्रगामी और दुर्गंध युक्त वीर वाला होता है। अश्व पुरुष बारह अंगुल परिमाण का लिंग धारण करता है। अब औरतों नायिका का लक्षण, मृगी नायिका। नागर सर्वस्व के अनुसार मृगी का मतलब मैं पहले बता चुका हूँ, ठीक है। नागर सर्वस्व के अनुसार हरिणी वर्ग की स्त्रियाँ ललित चाल वाली, तन्वी, श्यामा, चंद्र किरण के समान शीतल, विकट दांतों वाली, थोड़ा बोलने वाली, घने बालों वाली, अधिक कफ वाली, कम खाने वाली, सुदृढ़ शिरोस्थि वाली, सुगंधित सूरत के जल यानी रज से युक्त और चिकने मुख वाली होती है। इनकी रज का मतलब होता है जैसे पुरुषों का स्पर्म होता है वैसे स्त्रियों का भी रज होता है। चिकने मुख वाली होती है। इनकी योनि छह अंगुल गहरी और निम्न परिमाण की होती है। आज भी मेडिकल में पढ़ने वाले कुछ लोग थोड़ा थोड़ा बहुत उसके उनकी किताब में भी ये सब लिखा होता है, ठीक है। अनंग रंग के अनुसार मृगी जाति की स्त्रियाँ घने और घुंघराले केशों वाली, समान समान सिर, तन्वी, मोटे मोटे स्तनों वाली, प्रफुल्लित इंदिवर के समान नेत्र वाली, छोटे छोटे छिद्र युक्त नाकों वाली, पतले उदर वाली, इस थोड़े लाल अधर हाथ और पैरों वाली, स्थूल उरु जंघा और योनि वाली, कोमल और चंचल भुजाओं वाली, फैले हुए कपोल और कानों वाली, ईर्ष्यालु कोयल के समान स्वरों वाली, सूरत में लंपट कमल के समान सुगंधित, सूरत रज से युक्त थोड़ा खाने वाली, सुंदर नितंबों वाली, गजगामिनी। गजगामिनी एक संस्कृत वर्ड है, इसका मतलब सेक्सी होता है। चंचल मन तथा प्रेम करने वाली और निम्न परिमाण की छह अंगुल गहरी योनि वाली होती है। बड़वा स्त्री के लक्षण नागर सारस्वत के अनुसार बड़वा जाति के नायिकाओं के स्तन स्थूल और कठोर होते हैं, घुटनों की हड्डियों की गांठ कुछ वक्र होती है, जंघाएं विशाल होती है, अंग गर्म रहते हैं, बाहें कोमल सुंदर और मांसल होती है, पसीने की बूंदों से परिपूर्ण होती है, गौर वर्ण की और मांस के समान गंध वाले का कामज जल यानी रस से युक्त होती है। बड़वा जाति की स्त्रियाँ पतले उदर वाली, समान अंगों वाली, तरुणी और पित्त प्रधान प्रकृति वाली होती है। उनकी योनि नौ अंगुल गहरी और मध्य परिमाण वाली होती है। अनंगरंग के अनुसार बड़वा जाति की नायिकाएं यानी लड़कियां ऊंचे नीचे मस्तक को धारण करने वाली, स्थूल कोमल और घने बालों वाली, नील कमल दल के समान विशाल नेत्रों वाली, आंखों वाली, फैले हुए गर्दन, कान और मुख वाली, कोमल स्थूल नितंब और स्थूल स्तनों वाली, सुंदर गति वाली, गंभीर गहरी नाभि हद वाली, किंचित स्थूल अधरों वाली, मांसल भुजाओं वाली, क्षीण कमर वाली और क्रोध करने वाली होती है। इनके अतिरिक्त बड़वा नारी नाल कम लाल कमल के समान हाथ पैर वाली, निद्रालु भोजन प्रेमी, विशीर्ण कटी वाली, चंचल चित्त पति में अनुराग रखने वाली, मांस के समान गंधयुक्त रज वाली और देह से द्रवित होने वाली होती है। नौ अंगुल गहराई मध्य परिमाण वाली योनि को धारण करती है। अब हस्तिनी यानी फीमेल हाथी जैसी नायिका का लक्षण। नागरश्यों के समान हस्तिनी श्रेणी की नायिकाएं कद में छोटी किंतु शरीर से स्थूल होती है। उनके दांत बड़े बड़े और केश नीले और स्थूल होते हैं। लाल वर्ण और बात प्रकृति की होती है। हाथ और पैर मोटे या शरीर सुंदर होता है। बहुत बोलने वाली, चंचल स्वभाव और अधिक चर्बी वाली होती है। उनकी योनि पर बाल अधिक होते हैं और उनका रज हाथी के मद के समान गंध युक्त होता है। उनकी योनि बारह अंगुल गहरी उच्च परिमाण वाली होती है। अंतरंग के अनुसार हस्तिनी जाति की नायिकाओं के नाक, कान, कपोल और गर्दन स्थूल होते हैं। ओठ लंबे नेत्र वाले, बाल स्थूल, अल्प और नीले होते हैं। हाथ हाथ, पैर और बाहें छोटे और मोटे होते हैं। स्वर रूखा और गंभीर, निर्लज, दुष्ट स्वभाव वाली, चितकबरे अंग और स्तन मोटे होते हैं। वो सूरत में बड़े कष्ट से वश में आती है, अधिक अधिक भोजन करने वाली और काय पीड़िता होती है। हाथी के मद की गंध वाले रज को धारण करती है। उनकी योनि बारह अंगुल गहरी और उच्च परिमाण वाली होती है। यहाँ पर आचार्य पद्मश्री प्रधान विशेषताओं का वर्णन करते हुए कहते हैं कि पुरुष की में ये अन्य विशेषताओं की उप, उप, अपेक्षा लिंग परिमाण अधिक निर्णायक होता है। जैसे पुरुष में यदि दूसरे लक्षण अश्व के हैं और उनका लिंग शश जा, जाति का है यानी छोटा है तो वो शश ही माना जाएगा। यदि स्त्री में हस्तिनी के लक्षण विद्यमान हो किंतु कांख और पेट छोटे हो या और स्तन तथा मुख भरे हुए हो तो हरिणी की विशेषता से युक्त होने पर भी हरिणी जाति की ही कही जाएगी। आचार्य कक्कोक ने रति रहस्य नामक पुस्तक में जाति के आधार पर स्त्रियों के चार श्रेणियां बताई है, पद्मिनी, चित्रिणी, शंकिनी और हस्तिनी। ककोक के रति रहस्य का सर्वाधिक प्रभाव कल्याण मल्ल के अनंग रंग पर पड़ा है। इसी आधार पर कल्याण मल्ल ने अनंगरंग में स्त्रियों के पद्मिनी, चित्रिणी, शंकिनी और हस्तिनी के ये चार भेद स्वीकृत किए हैं। इनमें पद्मिनी नायिका सर्वश्रेष्ठ और सुंदरी होती है। उसके बाद द्वितीय स्थान चित्रिणी का और तृतीय स्थान शंकिनी का आता है और हस्तिनी को सबसे निकृष्ट बताया गया है। अब इनका लक्षण करते हैं। पद्मिनी का लक्षण, पद्मिनी नायिका का शरीर कमल दल के समान कोमल और उसके रज में विकसित कमल पुष्प के समान गंध आती है। उसके समस्त अंगों में दिव्य सुगंध होती है। उसकी आंखें चकित हरिणी के समान चंचल और नेत्र नेत्र प्रांत लालिमा लिए हो, हुए होते हैं। उसके कुछ जुगल बैल फल के समान पुष्ट उभरे हुए और मृदुल स्पर्श होती है। उसकी नासिका यानी नाक तिल के फूल के समान सुंदर और शरीर कमल पुष्प के समान कोमल तथा चंपा के फूल के समान गोरा होता है। वो श्रद्धालु गुरु ब्राह्मण और देवताओं के पूजा में अधिक अभिरुचि वाली रखने वाली आस्तिक और सज्जल होती है। उसकी योनि विकसित कमल कोश के समान होती है। उसका शरीर छरछरा और गति राजहंसिनी के समान होती है। उसकी वाणी हंसिनी जैसी मधुर और सरस होती है। वो उज्जवल वेशभूषा वाली किशोदरी, अल्पाहार वाली, स्वाभिमानी और सुख चक्षु के समान मनोहर नासिका वाली होती है। चित्रिणी का लक्षण, चित्रिणी जाति की ना, नायिका यानी लड़कियां कृशाग्नि, गजगामिनी, चंप चप्पल नेत्री, नृत्य गीत आदि विद्या में कुशल, न अधिक लंबी और न अधिक छोटी, मध्यम चेहरे वाली, विशाल नितंब और स्तनों वाली, ललित और कृश जंघाओं को धारण करती हुई उन्नत ओष्ठों वाली, कम्बु कंठी और निम्बा फल के समान अधरों वाली होती है। उसके रज में मधु जैसा गंध आती है, यानी स्त्रियों के जो स्पर्म होते हैं उनकी योनि गोल और उभरी हुई होती है। योनि का मध्य भाग मुलायम होता है और उस पर बाल ज़्यादा नहीं होते योनि पर, और सुरती जल से आर्द्र रहती है। वो आलिंगन, चुंबन आदि में अधिक रुचि रखने वाली और संभोग में कम रुचि रखने वाली होती है। संकिनी का लक्षण। संकिनी जाति की नायिका की बाहें लंबी, सिर छोटा, शरीर स्थूल, पैर बड़े, कटिभाग स्थूल, छोटे स्तन, योनि गहरी और अधिक रोम वाली होती है। उसके रज में खार गंध आती है। वो कुटिल नेत्र वाली, तीव्र गति वाली और क्रोधी स्वभाव की होती है। वो दंतक्षत और नखक्षत में अधिक रुचि रखने वाली, मध्यम भोजन करने वाली, पित्त प्रकृति वाली, कर्कशा, पिंगला, चुगलखोरिनी, कृपणा और मलिना होती है। अब हस्तिनी के लक्षण। हस्तिनी जाति की नायिका स्थूल शरीर वाली, भूरे बाल बाल बालों वाली, क्रूर गौरांगी, कुटिल नाखों वाली, निर्लज, छोटी और झुकी हुई गर्दन वाली, गज के मद जल के समान गंध वाले, कम जल यानी रज को धारण करने वाली, सूरत में कठिनाई से द्रवित होने वाली, गदगद स्वर वाली, मोटे ओठों वाली, अधिक भोजन खाने वाली और गहरी योनि वाली होती है। आचार्य वात्स्यायन, पद्मश्री और कल्याण मल्ल आदि आचार्य ने पुरुष और स्त्री के जो लक्षण दिए हैं उनका मुख्य प्रयोजन स्त्री पुरुष के समागम से है। स्त्री पुरुष का परस्पर संयोग ही समागम है। स्त्री पुरुष संयोग के दो प्रकार होते हैं, सम और विषम। इनमें समान स्त्री पुरुष के संयोग को समरथ और असमान स्त्री पुरुष के संयोग को विषमरत कहते हैं। इनमें समरथ के तीन प्रकार और विषमरथ के छह भेद होते हैं। उनमें समान नायक नायिका के संभोग को समरथ कहते हैं। वो समरथ तीन प्रकार का होता है। समरथ सर्वोत्तम संभोग माना जाता है। समान यानी एक सा परिमाण वाली स्त्री और पुरुष के एक सा समान पुरुष और स्त्री के समागम को समरथ कहते हैं। इनमें पुरुष के लिंग और स्त्री की योनि का परिमाण एक सा होता है और संभोग काल में पुरुष का लिंग स्त्री की योनि के सिर तक पहुंच जाता है तथा योनि पूर्ण रूप से भर जाती है। इससे स्त्री पूर्ण रूप से संतुष्ट हो जाती है और पुरुष को भी पूर्ण सुख की प्राप्ति होती है। आचार्य वात्स्यायन के अनुसार समरथ के तीन प्रकार होते हैं। सस पुरुष और मृगी स्त्री का संयोग, यानी छोटी स्त्री और छोटे पुरुष, मतलब जो लिंग की लंबाई है वो छोटे दोनों। इसमें सस पुरुष का लिंग छह अंगुल का और मृगी स्त्री की योनि भी छह अंगुल की गहरी होती है। अतः दोनों के लिंग यानी जननेंद्रिय के समान परिमाण वाले होने के कारण वो संभोग समान कहा जाता है।
नेक्स्ट वृष पुरुष और अश्व स्त्री का संयोग। इसमें वृष पुरुष का लिंग नौ अंगुल का और अश्व स्त्री की योनि भी नौ अंगुल की होती है। अतः दोनों के लिंग समान परिमाण के होने के कारण दोनों का संभोग यानी संयोग अनुकूल होने के कारण समान होता है। अश्व पुरुष और हस्तिनी नायिका के संयोग। अश्व पुरुष का लिंग बारह अंगुल बड़ा और स्त्री की योनि भी बारह अंगुल गहरी होती है। अतः दोनों के लिंग समान परिमाण होने के कारण दोनों समान समरथ कहलाता है। आचार्य वात्स्यायन सब विषम रथ का विवेचन करते हैं। इसके विपरीत अर्थात स्त्री और पुरुष के योनि और लिंग के असमान संयोग होने पर विषमरथ होता है। यानी दोनों गहराई और लंबाई अगर समान ना हो तो वो विषमरथ यानी असमान होता है और परेशानियां होती है। इसका मतलब विषमरथ छह प्रकार का होता है। विषमरथ में भी अधिक परिमाण वाले के कम परिमाण वाली स्त्री से संयोग होने पर उच्चतर दो प्रकार का होता है। व्यवहित अर्थात दीर्घ परिमाण वाले अश्व पुरुष का अत्यंत लघु परिमाण वाली मृगी स्त्री से संयोग उच्चतर एक प्रकार का होता है। इसके भी विपरीत अर्थात कम परिमाण वाले पुरुष का अधिक परिमाण वाली स्त्री के साथ संयोग नीचतर कहलाता है। ये दो प्रकार का होता है। व्यवहित अर्थात अत्यंत कम परिमाण वाले शश पुरुष का अत्यधिक परिमाण वाली बड़वा स्त्री के साथ संयोग नीचतर कहलाता है। ये एक प्रकार का होता है। इनमें समरथ सबसे श्रेष्ठ होता है, तर सबसे अंकित उच्चतर और नीचतर रथ अधम सबसे निकृष्ट माने जाते हैं और शेष अर्थात उच्च नीचतर मध्यम माने जाते हैं। मध्यम रथ में भी उच्चांग अर्थात उच्चतर निचतर में श्रेष्ठ होता है। इस प्रकार परिमाण के आधार पर नौ प्रकार के रथ होते हैं। आचार्य वात्स्यायन समरथ का विवेचन करने के बाद अब विषमरथ का विवेचन करते हैं। असमान संयोग को विषमरथ कहते हैं। विषमरथ दो प्रकार का होता है, उच्च और नीच। यदि पुरुष का लिंग बड़ा और स्त्री की योनि छोटी अर्थात कम गहरी की होती है तो उसे उच्चतर कहा जाता है। इस रथ में स्त्री की योनि की गहराई की अपेक्षा पुरुष का लिंग तीन अंगुल अधिक लंबा होता है और योनि में लचीलापन होता है। पुरुष का लिंग योनि में योनि के अंतिम सिरे तक पहुंच जाता है, अतः कंडू की शांति नहीं होती। इस रथ में स्त्री को कुछ पीड़ा सी होती है, किंतु दोनों के आनंद भोग में कमी नहीं आती। उच्चतर दो प्रकार का होता है। मृगी स्त्री का वृष पुरुष के साथ संयोग। मृगी स्त्री की योनि छह अंगुल गहरी और वृष पुरुष का लिंग नौ नौ अंगुल का होता है। ये संयोग स्त्री के लिए कष्टदायी होने होते हुए भी आनंददायी होता है। बड़वा स्त्री और अश्व पुरुष का संयोग। इसमें बड़वा स्त्री की योनि की गहराई नौ अंगुल और अश्व पुरुष के लिंग का परिमाण बारह अंगुल का होता है। ये संयोग संभोग स्त्री के लिए कष्टप्रद होता है और आनंदप्रद भी होता है।
इसके विपरीत जब स्त्री की योनि बड़ी और पुरुष का लिंग छोटा होता है तो ये संयोग नीच रत कहलाता है। इसमें पुरुष का लिंग स्त्री की योनि की गहराई की अपेक्षा तीन अंगुल छोटा होता है। इस प्रकार के संयोग को नीच रत इसलिए कहा जाता है क्योंकि इस संभोग में पुरुष का लिंग स्त्री की योनि की गहराई के छोर तक नहीं पहुंच पाता और मोटाई कम होने से ठीक से घर्षण नहीं हो पाता और स्त्री की कंडू नहीं मिटती, मतलब खुश नहीं होती, अतः ये संभोग आनंदप्रद नहीं होता। निस्तर भी दो प्रकार का होता है। हाँ, शश पुरुष का बड़वा अश्व स्त्री के साथ संयोग। इसमें शश पुरुष का लिंग छह अंगुल का और बड़वा स्त्री की योनि की गहराई नौ अंगुल की होती है, यानी स्त्री की गहराई पुरुष के लिंग से बड़ी होती है। अतः स्त्री की योनि अधिक गहरी होने से पुरुष का लिंग योनि के सिरे तक नहीं पहुंच पाता। नेक्स्ट, विष पुरुष का हस्तिनी नारी के साथ संयोग। यहाँ विष पुरुष की लिंग नौ अंगुल बड़ा और हस्तिनी स्त्री की योनि की गहराई बारह अंगुल होने से पुरुष का लिंग स्त्री की योनि की गहराई के सिरे तक न पहुंचने के कारण ये संयोग सुखदायी नहीं होता। इसके अतिरिक्त आचार्य ने दो अन्य रतों का उल्लेख किया है संयोगों का, अच्युत उच्चतर और निचतर। जब सूरत में संयोग एक के व्यवधान में से होता है तो दोनों प्रकार के रत माने जाते हैं। अर्थात जब संयोग में एक के व्यवधान से उच्चता आती है तो उच्चतर रत कहा जाता है। ये रत एक प्रकार का होता है। जब मृगी स्त्री का अश्व पुरुष के साथ संयोग होता है तो अत्युच्च और उच्चतर रत कहा जाता है। इस रथ में मृगी स्त्री की योनि छह अंगुल गहरी और अश्व पुरुष का लिंग बारह अंगुल बड़ा होता है। दोनों के बीच नौ अंगुल परिमाण वाले द्वितीय वृष पुरुष का व्यवधान है, अतः ये उच्चतर रथ कहलाता है। इसी प्रकार जब हस्तिनी स्त्री का सस पुरुष के साथ संयोग होता है, हस्तिनी और सस का मतलब मैं पहले बता चुका हूँ, ठीक है, तो तब वो निस्तर और अति नीच रथ कहलाता है। इस रथ में हस्तिनी स्त्री की योनि की गहराई बारह अंगुल और सस पुरुष के लिंग का परिमाण छह अंगुल होता है। ये रथ एक प्रकार का होता है। इस निस्तर रथ में दोनों के मध्य नौ अंगुल परिमाण वाले द्वितीय वृष पुरुष का व्यवधान होता है। इस प्रकार के विषम परिमाण वाले लिंग से ना तो स्त्री की कंडू मिटती है, यानी ना तो स्त्री खुश होता है और ना संभोग वासना की तृप्ति होती है। इस प्रकार लिंग अर्थात स्त्री योनि और पुरुष लिंग के परिमाण के आधार पर स्त्री पुरुष सूरत के नौ भेद होते हैं। मृगी स्त्री और सस पुरुष का संयोग समरथ, बड़वा स्त्री और विष पुरुष का संयोग समरथ यानी समान, हस्ती स्त्री और अश्व पुरुष का संयोग समान, मृगी स्त्री और विष पुरुष का संयोग उच्चतर, बड़वा स्त्री और अश्व पुरुष का संयोग उच्चतर, बड़वा स्त्री और सस पुरुष का संयोग निचतर, हस्तिनी स्त्री और विष पुरुष का संयोग निचतर, मृग स्त्री और अश्व पुरुष का संयोग उच्चतरतर, उच्चतर और हस्तिनी स्त्री और शश पुरुष का संयोग निचतर। आचार्य वात्स्यायन का कथन है कि सम, समरत सर्वोत्तम और प्रशंसनीय है। उच्चतर में स्त्री की योनि छोटी और कोमल होने से संभोग रत में कुछ पीड़ा अवश्य होती है, किंतु आनंद प्राप्ति में कमी नहीं होती और योनि की खुजलाहट यानी कंडू मिट जाती है। ये रत मध्यम का होता है। निस्तर में स्त्री की योनि अधिक गहरी और पुरुष का लिंग छोटा होने से पुरुष का लिंग योनि के अंदर छोर तक नहीं पहुंच पाता और ठीक ढंग से घर्षण नहीं कर पाता। इससे न तो सहवास का सुख मिल पाता है और न कंडू की शांति होती है, यानी खुजलाहट की शांति होती है। ये रत अधम माना जाता है। अब कंडू का मतलब क्या है? आचार्य का कहना है कि स्त्री की योनि में जो रक्त प्रवाहित होती है उसमें कुछ छोटे छोटे कीटाणु होते हैं जो स्त्री की योनि में एक प्रकार की खाज यानी खुजलाहट कंडू उत्पन्न करते हैं। ये कीटाणु सम शक्ति के नहीं होते, इनमें कुछ अधिक शक्ति के, कुछ मध्यम श्रेणी के और कुछ कम शक्ति के होते हैं। शक्ति के अनुसार ही वे योनि में अधिक, मध्यम और कम खुजलाहट पैदा करते हैं और खुजलाहट के कम बेशी के अनुसार कामेच्छा कम बेशी होती है। इसी खुजलाहट को मिटाने की इच्छा से स्त्री पुरुष के साथ संभोग करती है, क्योंकि योनि में पुरुष के लिंग के प्रवेश और रगड़ से खुजलाहट मिट जाती है और परम सुख की प्राप्ति होती है। अब आचार्य वात्स्यायन भावावेश के अनुसार सूरत यानी संयोग के भेद करते हैं। संभोग के समय जिस पुरुष की कामेच्छा यानी रति कम हो और वीर्य अल्प हो तथा जो स्त्री के नक्षत, दंत क्षत आदि प्रहारों को सहन करने में असमर्थ हो, यानी संभोग के समय जो स्त्रियाँ दांतों से काटती है, नाकों से खुरचती है, उसको सहन करने की शक्ति कम हो तो वो मंद वेग पुरुष कहलाता है। इसके विपरीत मध्य वेग और प्रचंड वेग पुरुष होते हैं। इसी प्रकार नायिकाएं तीन प्रकार की होती है, मध्य वेग, मंद वेग और प्रचंड वेग। वहाँ भी पुरुष के लिंग परिमाण के अनुसार नौ प्रकार के संभोग होते हैं। आचार्य वात्स्यायन का कहना है कि जिस प्रकार लिंग का परिमाण के आधार पर संभोग रत नौ प्रकार के होते हैं, उसी प्रकार वेग भेद से भी स्त्री पुरुष के संभोग नौ प्रकार के होते हैं। कामेच्छा और आवेग यानी जोश के आधार पर स्त्री और पुरुष के सूरत के तीन तीन भेद होते हैं, मंद वेग, मध्य वेग और चंड वेग। जिसमें संभोग की इच्छा कम होती है, वीर्य कम होता है, जो स्त्री के नक्षत्र और दंतक्षत सहन नहीं कर सकता वो मंद वेग पुरुष कहलाता है। मध्य कामेच्छा और वीर्य वाला पुरुष मध्य वेग कहलाता है, जिसमें कामेच्छा प्रबल हो, वीर्य की अधिकता हो, नक्षत्र दंतक्षत आदि प्रहारों को सहन कर सकता हो, उसमें सहिष्णुता हो, जिसका मन भोग के लिए चंचल रहता है वो प्रचंड वेग पुरुष कहलाता है। इसी प्रकार स्त्रियां भी मंद वेग, मध्य वेग और चंड वेग से तीन प्रकार की होती है। इस प्रकार वेग भेद से सूरत के नौ भेद होते हैं। मंद वेग पुरुष और मंद वेग वाली नायिका के साथ समागम और दूसरा मध्य वेग पुरुष के साथ मध्य वेग की नायिका का समागम, प्रचंड वेग यानी चंड वेग पुरुष के साथ चंड वेग स्त्री का समागम। ये तीनों प्रकार के संभोग यानी समागम समान यानी समरथ कहे जाते हैं, क्योंकि इन तीनों प्रकार के संभोगों में समान वेग होता है। अतः विषमरत यानी असमान, अब विषमरत यानी असमान के भेद बताते हैं। मंदवेग पुरुष का मध्य वेग नायिका से संयोग, मंद वेग पुरुष का चंड वेग नायिका के साथ समागम, ये दोनों प्रकार के संभोग उच्चतर माने जाते हैं। मध्य वेग पुरुष का मंदवेग नायिका के साथ समागम ये उच्चतर रथ कहा जाता है। मध्य वेग पुरुष का प्रचंड वेग स्त्री के साथ समागम, प्रचंड वेग पुरुष का मंदवेग नायिका के साथ संभोग, ये दोनों प्रकार के संभोग निश्तर माने जाते हैं। प्रचंड वेग पुरुष का मध्य वेग नायिका के साथ समागम, ये संभोग निस्तर रथ कहा जाता है। इस प्रकार भावावेग के आधार पर ये नौ प्रकार के रथ यानी संभोग होते हैं। अब काल भेद से सूरत भेद का निरूपण करते हैं। उसी प्रकार अर्थात लिंग लिंग योनि के प्रमाण और भावावेश के समान काल प्रमाण से भी शीघ्र, मध्य और चिरकाल ये तीन प्रकार के नायक होते हैं। इसी प्रकार नायिका के भी तीन भेद होते हैं, शीघ्र, मध्य और चीर। आचार्य वात्स्यायन का कहना है कि जिस प्रकार लिंग और योनि के परिमाण के अनुसार नायक नायिका के सूरत क्रिया में भेद किए गए हैं, उसी प्रकार काल भेद से भी पुरुष स्त्री के भेद निर्धारित किए गए हैं, किए जाते हैं। काल भेद से नायक और नायिका के तीन भेद होते हैं, शीघ्र, मध्य और चीर। जिसका जितने समय में वीर्य स्खलित होता है उतने समय को काल परिमाण कहते हैं। जैसे जिसका वीर्य शीघ्र स्खलित होता है, बाहर निकलता है, वो शीघ्र श्रेणी का नायक कहलाता है। जिसके वीर्य स्खलन में ना तो बहुत अधिक समय लगता है और ना कम समय लगता है, अर्थात जिसका वीर्य कुछ देर के बाद स्खलित होता है वो मध्यम श्रेणी का नायक कहलाता है, और जिसके वीर्य स्खलन में अधिक समय लगता है वो चीर यानी उच्च श्रेणी का नायक माना जाता है। इसी प्रकार नायिका के भी तीन भेद जा सकते हैं, किए जा सकते हैं, शीघ्र स्खलित होने वाली, मध्यकाल में स्खलित होने वाली और बहुत देर में स्खलित होने वाली। इस प्रकार वीर्य स्खलन की दृष्टि से नायक नायिका के तीन तीन भेद किए जाते हैं। इस प्रकार वीर्य स्खलन में कितना समय लगता है, इस दृष्टि से नायक नायिका के सूरत के नौ भेद होते हैं। शीघ्र स्खलित होने वाले पुरुष का शीघ्र स्खलित होने वाली स्त्री के साथ संभोग, मध्य में स्खलित होने वाले पुरुष के साथ मध्य में स्खलित होने वाली स्त्री के साथ संभोग, चिरकाल में स्खलित होने वाले पुरुष के साथ चिरकाल में स्खलित होने वाली स्त्री के साथ समागम, ये तीनों प्रकार के संभोग समरथ यानी समान होते हैं। इनमें दोनों अर्थात स्त्री पुरुष का समागम संभोग समान होता है। अब जो समान नहीं है, विसमरथ है, उनका वर्णन करता हूँ। मध्यकाल में स्खलित होने वाले पुरुष का शीघ्र स्खलित होने वाले नायिका के साथ संभोग संभोग उच्चतर है। चिरकाल में स्खलित होने वाले पुरुष का मध्य में स्खलित होने वाली स्त्री के साथ संभोग उच्चतर है। चिरकाल में स्खलित होने वाले पुरुष का शीघ्र स्खलित होने वाली स्त्री के साथ संभोग उच्चतर।
शीघ्र स्खलित होने वाले पुरुष का मध्यम स्खलित होने वाली स्त्री के साथ संभोग निश्तर, मध्यकाल में मध्यकाल में स्खलित होने वाले पुरुष का देर में स्खलित होने वाली स्त्री के साथ संभोग निश्तर, शीघ्र स्खलित होने वाले पुरुष का देर में स्खलित होने वाली स्त्री के साथ संभोग निश्तर। ये छह प्रकार के संभोग विषमरत माने जाते हैं, यानी असमान माने जाते हैं, क्योंकि इनमें असमान रति होती है, जोश बराबर नहीं होता। इस प्रकार सूरत के कुल नौ भेद होते हैं। प्रथम तीन समरत कहलाते हैं, समस्त सर्वोत्तम संभोग माना जाता है। बाद के कुछ छह विषमरत कहलाते हैं। इस प्रकार स्त्री और पुरुष के लिंग प्रमाण के अनुसार सूरत के नौ भेद, मानसिक भावावेग के प्रमाण के अनुसार नौ भेद और स्खलन काल के प्रमाण के अनुसार नौ भेद, कुल मिलाकर सूरत के सत्ताईस भेद होते हैं। भाव ये है कि जिस सूरत में, जिस समागम में लिंग प्रमाण, वेग और काल तीनों की समानता होती है, वही सूरत सर्वोत्तम माना जाता है। उसमें पूर्ण आनंद की प्राप्ति होती है और इसके विपरीत असमान संभोग को विषमरत कहते हैं। विषम रत में पूर्ण संभोग सुख की प्राप्ति नहीं होती। अब आचार्य वात्सायन वहाँ यहाँ स्त्रियों के सूरत सुख के संबंध में मतभेद प्रस्तुत करते हैं। स्त्रियों के विषय में यहाँ मतभेद विवाद है। स्त्री पुरुष के समान संभोग सुख प्राप्त नहीं करती, तो स्त्री ऐसे पुरुष के साथ संभोग में क्यों प्रवृत्त होती है? पर इस पर कहते हैं कि पुरुष के साथ सतत संघर्षण से स्त्री की खुजलाहट, योनि की खुजलाहट मिट जाती है। आचार्य वात्स्यायन यहाँ पर स्त्रियों के सूरत सुख तथा स्खलित होने के संबंध में मतभेद को प्रस्तुत करते हुए कहते हैं कि क्या पुरुषों की भांति स्त्रियाँ भी स्खलित होती है? क्या स्त्रियाँ भी पुरुषों की भांति सूरत सुख प्राप्त करती है? इस विषय में उद्दालक के पुत्र श्वेतकेतु का कहना है कि स्त्रियाँ पुरुषों की तरह सूरत सुख प्राप्त नहीं करती। पुरुष का जब वीर्य स्खलन होता है तो उसे परम सुख की प्राप्ति होती है। स्त्रियों में वीर्य होता ही नहीं, अतः स्खलन न होने से स्त्रियों को पुरुष के समान सुख की प्राप्ति नहीं होती। ये उस ऋषि का सोच था, तो उन्होंने बताया है, वही लिखा गया है। अब प्रश्न ये उठता है कि जब स्त्रियों में वीर्य नहीं हो, होता और स्खलन न होने से पुरुष जैसा आनंद नहीं मिलता, तो वो सूरत में संभोग में क्यों प्रवृत्त होती है? इस पर आचार्य कहते हैं कि स्त्रियों को सूरत में पुरुष जैसा आनंद तो नहीं मिलता, किंतु संभोग काल में पुरुष के साथ सतत संघर्षण में स्त्रियों की खुजलाहट मिट जाती है, शांत हो जाती है। कहते हैं कि स्त्रियों की योनि में जो रक्त प्रवाहित होता है उसमें कुछ छोटे कीटाणु होते हैं जो योनि में खुजलाहट उत्पन्न करते हैं। इन कीटाणुओं में कुछ कीटाणु अधिक शक्तिशाली होती है, कुछ मध्यम शक्ति वाले और कुछ कम शक्ति वाले। वे अपनी शक्ति के अनुसार अधिक, मध्यम और कम कंडू यानी खुजलाहट उत्पन्न करते हैं, जिससे स्त्री की योनि में कभी अधिक, कभी मध्यम और कभी कम खुजलाहट होती है। जब पुरुष अपने लिंग को योनि के अंदर डालकर लगातार रगड़ता है, तब स्त्रियों की कंडू मिटती है, खुजलाहट शांत होती है। उस समय स्त्री को परम आनंद की प्राप्ति होती है। इस प्रकार स्त्री को कंडू के मिटने का आनंद मिलता है। इस प्रकार संभोग में पुरुष को वीर्यस्खलन में से और स्त्री को कंडू खुजलाहट की शांति से आनंद की प्राप्ति होती है। अब कहते हैं कि कंडू की शांति अन्य साधनों से भी हो सकती है। यदि स्त्री की कंडू की शांति ही परम आनंद है तो वो कंडू को अन्य साधनों से भी शांत किया जा सकता है। वो तो आलिंगन, चुंबन आदि रतिक्रियाओं के कारण पुरुष के साथ संसर्ग में तुरंत सूरत में परम आनंद का अनुभव करती है। आचार्य वात्स्यायन का कहना है कि यदि स्त्री में कंडू की शांति ही परम आनंद है तो कंडू की शांति तो अन्य साधनों से भी हो सकती है, जैसे सलाका से कान की खुजली मिट जाती है और आनंद की प्राप्ति होती है, उसी प्रकार सलाका आदि से योनि की खुजलाहट दूर की जा सकती है और सुख भी प्राप्त होता है। कामसूत्र से अनेक प्रकार के साधना का वर्णन आया है। उसमें सोने, चांदी, लोहे, तांबे और लकड़ी के बने पुरुष लिंग की आकृति की चिकनी वस्तु भी जिससे कंडू मिटाई जा, जा सकती है, मतलब लंबी चीज़ को अंदर डालकर खुजली मिटाया जा सकता है। इनके अतिरिक्त चिकनी तरी और लंबे मोटे चिकने बैंगन बैग बैंगन यानी खाने की सब्जी बैंगन आदि को भी योनि में डालकर और मत कर कंडू यानी खुजलाहट मिटाया जा सकता है। फिर पुरुष संभोग की आवश्यकता क्या है, यानी पुरुष के साथ संभोग की आवश्यकता क्या है फिर? इस पर आचार्य कहते हैं कि पुरुष के संसर्ग से अर्थात आलिंगन, चुंबन आदि विभिन्न चेष्टाओं और पुरुष लिंग के स्त्री योनि में टकराने से एक विलक्षण अनिर्वचनीय मानसिक संतुष्ट आनंद की प्राप्ति होती है और कंडू की शांति होती है। पुरुष को वीर्यस्खलन से और स्त्री को कंडू शमन से विलक्षण आनंद की अनुभूति होती है। पुरुष के समान स्त्री को सुख नहीं मिलता तो उसे कैसा सुख मिलता है? पुरुष को कैसा आनंद मिलता है? उस आनंद से अनभिज्ञ स्त्री से तुम्हें कैसा सुख मिला? ये पूछकर पूछकर निर्णय नहीं किया जा सकता, क्योंकि वो मानसिक आनंद अनिर्वचनीय होता है। क्योंकि स्त्री पुरुष के समान सुख नहीं पाती तो वो कैसे मिलता है? इस पर उद्दालक ऋषि कहते हैं, ये कैसे मान लिया जाए कि संभोग काल में स्त्री को पुरुष जैसा आनंद मिलता है? इस पर कहते हैं कि संभोग करने के बाद पुरुष स्वेच्छा से विरत हो जाता है, जैसे स्त्री की उपेक्षा नहीं रहती, किंतु स्त्री के संबंध में ऐसा बात नहीं होती। ये उद्दालकी श्वेतकेतु का मत है। यहाँ पर प्रतिपादित है कि पुरुष को वीर्यस्खलन में कैसा आनंद मिलता है, उससे स्त्री अनभिज्ञ होती है, क्योंकि स्त्री के वीर्य होता ही नहीं, अतः वो वीर्यस्खलन के सुख को नहीं जानती। स्त्री की कंडू मिटाने को जो सुख मिलता है उससे पुरुष अनभिज्ञ होता है। स्त्री पुरुष दोनों ही एक दूसरे के सुख को नहीं जानते, अनभिज्ञ होते हैं, क्योंकि सुखानुभूति अतीन्द्रिय वस्तु है। दूसरे पुरुष जब स्खलित होता है तब आ, संभोग क्रिया से स्वतः विरत हो जाता है, किंतु स्त्री के संबंध में ऐसी बात नहीं है, वो स्खलित नहीं होती। यदि स्खलित होती तो वो भी अपनी इंद्रियों को संभोग क्रिया में तुरंत हटा लेती, किंतु ऐसा नहीं है। पुरुष के संभोग क्रिया से विरत हो जाने पर भी वो स्वेच्छा से विरत नहीं होती। इससे स्पष्ट प्रतीत होता है कि स्त्रियाँ स्खलित नहीं होती है। इस विषय में ये भी देखा जाता है कि बहुत देर तक प्रचंड वेग से संभोग करने वाले पुरुष से स्त्रियाँ अनुराग रखती करती हैं और शीघ्र स्खलित हो होने वाले पुरुष से सुख ना पाकर स्त्रियाँ संभोग के अंत में उससे ईर्ष्या करने लगती है, घृणा करती है। वो संभव सुख की प्राप्ति अप्राप्ति का लक्षण है। ये ठीक नहीं। दीर्घकाल तक संभोग से देर तक कंडु कंडु खुजलाहट शांत रहने के कारण चिर भोगी पुरुष स्त्रियों को प्रिय होता है। ये उचित या वास्तविक है, इसीलिए संदिग्ध होने के कारण ये तृप्ति या अतृप्ति का ज्ञापक नहीं हो सकता। यहाँ यह कहा गया है कि स्त्रियाँ सूरत काल में पुरुष जैसा आनंद प्राप्त नहीं करती और न स्वेच्छा से तुरंत स्वेच्छा से, से विरत होती है। ये उचित नहीं प्रतीत होता, क्योंकि ऐसा देखा जाता है कि जो पुरुष प्रचंड वेग से चिरकाल तक सूरत किया संभोग में रत रहता है, देर से स्खलित होता है, उससे स्त्रियाँ अधिक प्रेम करती हैं, उससे अधिक संतुष्ट रहती है, और जो पुरुष शीघ्र ही स्खलित हो जाता है उससे प्रेम नहीं करती, बल्कि ईर्ष्या करती है, घृणा करती है, क्योंकि उससे उनकी तृप्ति नहीं होती। इस पर उद्दालक श्वेतकेतु का कहना है कि चिरवेग पुरुष से अनुराग और शीघ्र वेग से घृणा से यह सिद्ध नहीं होता कि स्त्रियाँ भी स्खलित होती है और उन्हें भी पुरुष जैसा आनंद मिलता है, वो भी सूरत क्रिया से स्वेच्छा से विरत होती है। वस्तुत स्त्रियाँ उस पुरुष से प्रेम करती हैं जो चिरकाल तक उनकी कंडू खुजलाहट मिटाता रहता है और उससे घृणा करती है जो शीघ्र स्खलित हो जाने से देर तक उनकी खुजलाहट नहीं मिट सकता है। वो ये निश्चित रूप से नहीं कहा जा सकता है कि पुरुष में स्त्रियों का अनुराग या द्वेष स्खलित होने के कारण होता है अथवा कंडू मिटाने के कारण। इस प्रकार संदिग्ध होने के कारण स्खलित होना या ना होना तृप्ति अतृप्ति का कारण नहीं हो सकता, बल्कि कंडू की तृप्ति अतृप्ति का कारण हो सकता है। अतः स्त्रियाँ स्खलित नहीं होती, ये श्वेतकेतु का मत है, उनका पर्सनल ओपिनियन है। इसी मत को उद्दालक एक श्लोक द्वारा कहते हैं, पुरुष के साथ स्त्रियों का संयोग होने पर स्त्रियों की कंडू खुजलाहट मिटती है और आलिंगन चुंबन आदि क्रियाओं द्वारा क्रियाओं के साथ वही संभोग सुख कहा जाता है। आचार्य बाभ्रव्य का मत है कि बाभ्रव्य कह, कहते हैं कि युवती स्त्री संभोग के आरंभ से ही निरंतर सुख का अनुभव करने लगती है और पुरुष अंत में अर्थात संभोग के अंत में स्खलित होने के समय आनंद प्राप्त करते हैं, अर्थात पुरुष को अंत में आनंद की अनुभूति होती है। ये सिद्ध बात है कि स्त्रियों को आनंद की अनुभूति अर्थात सुख प्राप्ति न होने पर गर्भधारण संभव नहीं है।
या मतलब ये सब उस पर बात कर रहे हैं। यहाँ पर भी उद्दालकी श्वेतकेतु का मत में उठाए गए शंका और परिहार के समान समझ लेना चाहिए। आचार्य वाग्भट के मत के अनुसार मतानुयायियों का कहना है कि स्त्रियों भी स्त्रियाँ भी पुरुष के समान संभोग सुख का अनुभव करती हैं। वे भी पुरुष के समान स्खलित होती है, किंतु दोनों के सुख भोग और स्खलन में अंतर होता है। स्त्रियाँ संभोग के प्रारंभ से ही निरंतर सुख का अनुभव करने लगती है, किंतु पुरुष संभोग के अंत में स्खलित होने के समय सुख प्राप्त करता है। स्त्रियाँ पुरुष स्त्रियाँ पुरुष लिंग के योनि में प्रविष्ट होते ही स्खलित होने लगती है, इसीलिए स्त्री को तभी से स्खलन जन्य आनंद मिलने लगता है और पुरुष को तो अंत में वीर्य स्खलन का आनंद मिलता है। इस प्रकार पुरुष के समान स्त्रियाँ भी आनंद का अनुभव करती है। यदि वे संभोगजन्य आनंद को न प्राप्त होती तो गर्भ ही धारण कैसे कर पाती। हाँ, ये बात उन्होंने सही कही। ये प्रश्न उठता है कि निरंतर आनंद की प्राप्ति होने पर रति क्रिया के आरंभ में स्त्री शांत और निश्चेष्ट रहती है और नाखूनों से खुरेचना, दांतों से काटना आदि प्रयोगों को सहन नहीं कर पाती। फिर क्रमशः धीरे धीरे उनका राग अर्थात काम की प्रवृत्ति बढ़ने बढ़ती जाती है और काम क्रीड़ा में इतना तन्मय हो जाती है कि वो अपने शरीर के प्रति भी निरपेक्ष हो जाती है और अंत में संभोग निवृत्ति समाप्ति की इच्छा करने लगती है। ये ठीक ही है। वाग्भट के मतानुसार ये ठीक नहीं है, क्योंकि सामान्यतः स्त्री की काम प्रवृत्ति कुम्हार के चाक के समान अथवा लकड़ी के खिलौने लट्टू के समान प्रारंभ में मंद वेग, फिर क्रमशः धीरे धीरे तीव्र हो जाती है और अंत में वीर्यपात होने पर वो विराम शांति चाहती है, अर्थात रति से उदासीन हो जाती है। इसलिए कोई आक्षेप नहीं है, अर्थात आक्षेप करने का अवसर नहीं रहता। यहाँ पर यह प्रश्न उठाया गया है कि यदि स्त्री को लगातार आनंद की प्राप्ति होती है तो प्रारंभ में स्त्री उदासीन यानी शांत क्यों रहती है और दंतशत नक्षत्र कुछ मर्दन आदि काम क्रियाओं को पसंद भी नहीं करती। फिर धीरे धीरे उसकी काम प्रवृत्ति बढ़ती है और संभोग क्रिया में इतना आसक्त हो जाती है कि वो अपने को भी भूल जाती है। फिर उसका काम शांत हो जाता है और संभोग की इच्छा भी नहीं करती, संभोग क्रिया से विरत होना चाहती है। ऐसा क्यों? इस पर आचार्य वाग्भट कहते हैं कि स्त्रियों की काम प्रवृत्ति कुम्हार के चाक के समान अर्थात लट्टू लकड़ी के खिलौने के समान होती है। जिस प्रकार कुम्हार की चाक या लक, लकड़ी के लट्टू की पहले धीरे धीरे मंद वेग और फिर तेज होता है, फिर फिर गति रुक जाती है। उसी प्रकार स्त्री की काम प्रवृत्ति पहले धीरे धीरे बढ़ती है, अंत में शिथिल हो जाती है और धातुक्षय हो जाने पर रति क्रिया से विरत हो जाती है। धातुक्षय हो, हो जाने पर। अब एक श्लोक में बाब्रव्य का मत प्रस्तुत करते हैं। पुरुष को सुरत के अंत में पूर्ण सुख प्राप्त होता है, किंतु स्त्रियों को आरंभ से ही निरंतर सुख मिलता है और स्खलन धातुक्षय हो जाने पर हो जाने के बाद सूरत से विरत हो जाने की इच्छा हो जाती है। इस प्रकार दोनों पक्षों को कहकर आचार्य आप सिद्धांत पक्ष को प्रस्तुत करते हैं। इससे स्पष्ट है कि पुरुष की भ्रांति स्त्रियां भी सूरत के अंत में सुख प्राप्त करती हैं। पुरुष सुख के साथ स्त्री का सुख स्वरूपतः अथवा कालत भिन्न होता है। इस पर कहते हैं समान आकृति होने पर और एक ही उद्देश्य सूरत सुख से में संलग्न स्त्री और पुरुष के कार्य सुख में भिन्नता कैसे हो सकती है। उपाय की विलक्षणता और अभिमान की विलक्षणता से सूरत सुख में भेद हो सकता है। उपाय की विलक्षणता कैसे कहते हैं कि स्वभावतः अर्थात उपाय की भिन्नता स्वभावतः होती है। ये स्वभावतः सिद्ध है कि पुरुष कर्ता और स्त्री अधिकरण आधार है, अन्यथा कर्ता पुरुष स्त्री का कार्य करता है और आधारभूत स्त्री पुरुष का कार्य करती है। इसलिए उपाय भेद के कारण स्वभावतः अभिमान भाव सूरत सुख में भी भिन्नता होती है। भाव ये है कि सूरत काल में पुरुष को ये अभिमान होता है कि वो भोगता है, भोग कर रहा हूँ, इस प्रकार अनुरक्त होता है और स्त्री को ये अभिमान भाव होता है कि मैं पुरुष के द्वारा भोगी जा रही हूँ। ये वात्स्यायन का मत है। आचार्य वात्स्यायन का कहना है कि पुरुष की भांति स्त्रियां भी सुरत सुख को प्राप्त करती है, क्योंकि दोनों की एक ही मनुष्य जा, दोनों एक ही मनुष्य जाति हैं और दोनों की काम प्रवृत्ति एक सी होती है, तो फिर दोनों के सुरत सुख में भिन्नता कैसे हो सकती है। यदि ये कहा जाए कि सुख में स्वरूपतः भेद हो सकता है, स्त्री का सुख भोग और प्रकार का होता है, अन्य प्रकार का होता है और पुरुष का दूसरे प्रकार का, अथवा काल भेद से सुख भेद हो सकता है। जैसे स्त्री को प्रारंभ से निरंतर सुख मिलता है और पुरुष को सूरत के अंत में वीर्यस्खलन के समय सुख मिलता है, किंतु ये दोनों बातें ठीक नहीं प्रतीत होती, क्योंकि दोनों की आकृति एक सी होती है, दोनों का खान पान रहन सहन आचार विचार एक सा होता है, तो दोनों के सुख भोग में अंतर कैसे। यदि ये कहा जाए कि उपायों की विलक्षणता और भाव या क्रिया में विलक्षणता होने से दोनों के सुख में भिन्नता हो सकती है, क्योंकि स्त्री की संभोगेंद्रिय योनि की बनावट पुरुष के भोगेंद्रिय लिंग से भिन्न होती है। स्त्री की योनि गहरी और पुरुष का लिंग बड़ा होता है। पुरुष कर्ता होता है और स्त्री आधार। संभोग क्रिया में रत क्रिया में कर्ता पुरुष की स्थिति और प्रकार की और प्रकार की होती है, अन्य प्रकार की होती है, और आधार स्त्री की स्थिति और प्रकार की होती है, अन्य प्रकार की होती है। पुरुष ये समझता है कि मैं भोगता हूँ, मैंने स्त्री का भोग किया है, और स्त्री कहती है कि मैं भोगता हूँ, मैंने पुरुष के द्वारा भोगी गई हूँ। इस प्रकार की जो मेंटलिटी है, ये दोनों में उपाय भेद और क्रिया भेद के होने पर भी दोनों का कार्य फल में अंतर नहीं होता। दोनों के संभोग का कार्य है सूरत सुख की प्राप्ति, उसमें किसी प्रकार का अंतर नहीं आता। दोनों को एक सा सुख मिलता है, एक सा आनंद मिलता है। आचार्य वात्स्यायन यहाँ पे पुनः आक्षेप करते हैं। यहाँ पर प्रश्न ये उठता है कि उपायों की विलक्षणता के समान कार्य में भी विलक्षणता क्यों नहीं होती। इस पर कहते हैं कि ये ठीक नहीं है, क्योंकि उपाय की विलक्षणता में शरीर की बनावट रूप है, हेतु है, और वहाँ क्रिया भेद में कर्ता और आधार की भिन्नता रूप हेतु विद्यमान है, किंतु कार्यफल की भिन्नता का कोई हेतु विद्यमान हेतु विद्यमान नहीं है, क्योंकि स्त्री और पुरुष दोनों समान जाति मनुष्य जाति के हैं, अर्थात दोनों की जाति में भिन्नता नहीं है। अब पुनः प्रश्न करते हैं, और जो ये कहा जाता है कि जब भिन्न भिन्न कर्ता मिलकर काम करते हैं तो एक ही काम सिद्ध होता है, और जब स्त्री पुरुष मिलकर संभोग रूप एक कार्य करते हैं तो अलग अलग मुख रूप फल प्राप्त होते हैं। ये कहना सर्वथा अनुरूप अनुपयुक्त है, अर्थात ठीक नहीं है। अब इसका समाधान करते हैं, ये ठीक नहीं है। एक साथ अनेक कार्य की सिद्धि भी देखी जाती है, जैसे दो भेड़ों के युद्ध में, दो खेत के फलों के तोड़ने में और दो मल्लों के युद्ध में। जैसे वहाँ पर कारक भेद लिंग भेद नहीं है, वैसे यहाँ पर भी स्त्री पुरुष में वस्तु भेद नहीं है, क्योंकि दोनों ही मनुष्य हैं। और ये पहले बताया जा चुका है कि उपाय भेद अर्थात कर्ता अधिकरण का भेद तो स्वाभाविक है, वस्तुतः दोनों की क्रिया में स्वाभाविक भेद नहीं है, इसीलिए दोनों को समान सुख की प्राप्ति होती है। फिर उसके बाद यहाँ पर आचार्य वात्स्यायन मुनि आशंका उपस्थित कर उसका समाधान करते हैं। यहाँ पर ये प्रश्न उपस्थित होता है कि जब उपाय भिन्न है और क्रिया भिन्न है तो उनके फल भिन्न क्यों नहीं होते। इस शंका का समाधान करते हुए आचार्य कहते हैं कि उपाय की भिन्नता में तो हेतु विद्यमान है। स्त्री पुरुष दोनों के शरीर की बनावट भिन्न भिन्न है। स्त्री की योनि भीतर की ओर गहरी होती है और पुरुष का लिंग बाहर निकला हुआ लंबा होता है। ये उपाय भिन्नता का हेतु है। इसी प्रकार क्रिया की भिन्नता में भी हेतु विद्यमान है। एक पुरुष कर्ता है और दूसरा स्त्री अधिकरण है। इस प्रकार क्रिया भेद में कर्ता अधिकरण भेद रूप हेतु विद्यमान है, किंतु कार्य सूरत सुख रूप फल में कोई हेतु विद्यमान नहीं है, क्योंकि दोनों एक ही मानव जाति के हैं, दोनों का रहन सहन खान पान भी एक सा है और है तो सुरत सुख में भिन्नता कैसे? इसके अतिरिक्त क्रिया भेद में भी फल एक सा देखा जाता है। दो भेड़ें लड़ते हैं, दोनों की क्रियाएँ अलग अलग होती है, किंतु आघात रूप फल एक सा मिलता है। इसी प्रकार दो बैल फलों से टक्कर में क्रियाएँ भिन्न भिन्न होने पर भी टूटना रूप फल एक सा होता है। इसी प्रकार दो पहलवानों के युद्ध में भी क्रियाभेद होने पर फल एक सा मिलता है। यदि ये कहा जाए कि मेष आदि में कर्ता के रूप में कोई भेद नहीं होता और यहाँ पर स्त्री पुरुष के शरीर की बनावट में भिन्नता दिखाई देती है, तो इस पर आचार्य कहते हैं कि जिस प्रकार वहाँ पर मेष आदि कारक भेद लिंग भेद नहीं है, उसी प्रकार यहाँ पर भी स्त्री पुरुष में वस्तु भेद नहीं है, क्योंकि दोनों मनुष्य हैं, दोनों की जाति एक है। कर्ता अधिकरण का भेद तो कल्पित है, वास्तविक नहीं। वस्तु स्त्री पुरुष दोनों ही एक साथ संभोग क्रिया में प्रवृत्त होते हैं और दोनों ही समान रूप से सुरत सुख को प्राप्त करते हैं, दोनों ही समान सुख का अनुभव करते हैं, अतः दोनों के सुख भोग या सुखानुभूति में अंतर नहीं है। इसी बात को संग्रह श्लोक के द्वारा आचार्य कहते हैं, स्त्री पुरुष दोनों में जाति का भेद न होने के कारण अर्थात दोनों के स्वजातीय होने के कारण दोनों को समान सुरत सुख प्राप्त होता है। इसलिए ऐसा उपचार करना चाहिए जिससे स्त्री पुरुष से पहले सुरत सुख को प्राप्त करे, जिससे स्त्री पुरुष से पहले सुरत सुख को प्राप्त करे, ऐसा उपाय करना चाहिए। स्त्री और पुरुष दोनों की सदृशता सिद्ध हो जाने से काल भाव और प्रमाण के अनुसार सुरत के नौ प्रकार होते हैं। इसके बाद आचार्य रति और सुरत के पर्यायवाची शब्दों का उल्लेख करते हैं। रस, रति, प्रीति, भाव, राग, वेग और समाप्ति, ये रति के यानी संभोग के पर्यायवाची शब्द हैं। और संप्रयोग, रत, एकांत, शयन, मोहन, ये सुरत के पर्यायवाची शब्द हैं। प्रमाण, काल और भाव से उत्पन्न होने वाले संप्रयोगों में एक एक के नौ नौ भेद होने से तथा उनके अर्थात उन भेदों के और भेद प्रभेदों के मिश्रण से अनेक भेद हो सकते हैं, अतः बहुसंख्यक होने से उनकी संख्या निर्धारित नहीं की जा सकती। उनमें अर्थात सुरत भेदों में तर्क बुद्धि में आलिंगन, चुंबन आदि उपचारों से उनका प्रयोग करना चाहिए। ये आचार्य वात्स्यायन का मत है। आचार्य वात्स्यायन का कहना है कि प्रमाण भेद से, काल भेद से और भाव भेद से प्रत्येक के नौ नौ भेद होते हैं। इस प्रकार सुरत के कुल सत्ताईस भेद हुए। पहले बताया जा चुका है कि प्रमाण भेद से अर्थात स्त्री की योनि की गहराई और चौड़ाई तथा पुरुष के लिंग की लंबाई और मोटाई के आधार पर संभोग के नौ प्रकार होते हैं। इसी प्रकार काल भेद से अर्थात वीर्यस्खलन और सुख भोग में लगने वाले समय के आधार पर सुरत के नौ भेद भेद होते हैं। इसी प्रकार भावभेद से अर्थात मंद मंद, मध्य, चंड यानी तीव्र, तीन प्रकार के वेग भेद के आधार पर सुरत के नौ भेद होते हैं। इस प्रकार सुरत के कुल सत्ताईस भेद होते हैं और यदि इनके भेद उपभेद किए जाए तो इनकी संख्या अनंत हो जाएगी। इस प्रकार सुरत की संख्या निर्धारित नहीं की जा सकती। अतः पुरुष को चाहिए कि वो अपने विवेक के अनुसार सुरत क्रिया में प्रवृत्त हो, किंतु पुरुष को संभोग क्रिया में आलिंगन, चुंबन आदि क्रियाओं द्वारा उपचार करना चाहिए कि जिससे स्त्रियाँ पहले स्खलित हो जाए। प्रथम चार रत यानी चार संभोग में पुरुष का वेग प्रचंड होता है, किंतु वो शीघ्र ही स्खलित हो जाता है, ठंडा पड़ जाता है। इसके बाद जब द्वितीय बार रत में प्रवृत्त होता है तो उसका वेग मंद हो जाता है, धीमा हो जाता है और वो अधिक देर तक वो अधिक देर तक ठहरता है। स्त्रियाँ की स्थिति पुरुष से विपरीत होती है, अर्थात पहली बार संभोग में उसका काम वेग मंद होता है, धीरे होता है और अधिक देर तक ठहरती है। दूसरी बार संभोग में उसका काम वेग तीव्र होता है और शीघ्र ही स्खलित हो जाती है। फिर उसके बाद प्राय पुरुषों का बीज स्खलन स्त्रियों के स्खलित हो, होने के पहले हो जाता है, ये कहना प्रयोपाद है। आचार्य वात्स्यायन का कहना है कि पहली बार संभोग में पुरुष का काम वेग प्रचंड होता है और वह शीघ्र स्खलित होता है। दूसरी बार पुनः संभोग में प्रवृत्त होने पर उसका वेग कम हो जाता है और शीघ्र स्खलित नहीं होता, अधिक देर तक ठहरता है। स्त्रियों की दशा उल्टी होती है, विपरीत होती है। पहली बार के संभोग में स्त्रियों का वेग धीमा होता है और देर तक संभोग में ठहरती है, अर्थात वो देर से स्खलित होती है। किंतु दूसरी बार में जब संभोग में प्रवृत्त होती है तो उनका काम वेग प्रचंड हो जाता है और वे शीघ्र स्खलित हो जाती है, जिससे उनका काम वेग शांत हो जाता है। प्राय देखा जाता है कि पुरुष स्त्रियों के स्खलन होने के पहले स्खलित हो जाते हैं, ये कथन प्रयोपाद है। किंतु ऐसा भी देखा जाता है कि स्त्रियाँ पुरुष से पहले स्खलित हो जाती है और पुरुष बाद में स्खलित होते हैं। प्राय सभी आचार्य का यह मत है कि पुरुषों की अपेक्षा स्त्रियाँ शीघ्र ही कामोत्तेजित हो जाती है, क्योंकि स्त्रियाँ स्वभाव से ही कोमल होती है और आलिंगन चुंबन आदि क्रियाओं से वो शीघ्र ही रति को प्राप्त होती है। वात्स्यायन का कहना है कि स्त्रियाँ स्वभाव से कोमल स्वभाव की होती है, उसे अंगमर्दन अच्छा लगता है और आलिंगन चुंबन एवं कुछ मर्दन आदि क्रियाओं से वे शीघ्र ही रति को प्राप्त होती है, अर्थात शीघ्र ही स्खलित हो जाती है और आनंदित होती है। ये प्राय सभी आचार्य का मत है। स्त्री पुरुष के संभोग के विषय में ये व्याख्या विद्वानों ने विद्वानों के लिए की गई है। साधारण पुरुषों के लिए तो आचार्य इसके बाद विस्तार से प्रतिपादन करेंगे। नेक्स्ट चैप्टर प्रीति विशेष प्रकरण, ये हम नेक्स्ट वीडियो पे पढ़ेंगे, ठीक है। ये वीडियो बड़ा हो गया है।